नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टोप 25 पर मुख खबर जानते हैं सकते हैं और अपनी जगा पतनी कलपना सुरेन को परदेश की बागडोर सब सकते हैं सुत्रों के मुताविक बिधायक दल की बैठक में हेमन सुरेन ने बिधायकों से कहा है कि इडी की करवाई उन पर दवाव बनाने के लिए की जा रही है हालात जो भी होंगे उनका सामना करना पड़ेगा मीटिंग के दरान हेमन सुरेन ने अपने मीडिया सलाहकार के घर की जा रही इडी की करवाई का भी जिक्र किया CM ने विधायकों को बताया है कि उनके मीडिया सलाहकार के कमरे के ताले को ED ने चार लोगों से मिलकर तुड़वाया आगे भी दबाव बनाने की कोशिश जारी रह सकती है ऐसे में किसी भी तरह के राइनितिक हालात का सामना करना पर सकता है CM ने सबसे आगे की रणनिती पर पुछा तो विधायकों ने कहा जो भी फासला लिया जाएगा सब साथ देंगे अब सभी विधायकों को अगले कुछ दिनों तक रांची या आसपास के इलाके में रहने के लिए कहा गया है ज्यारखन में 10 लाक लोगों को मिलेगा रोजगार सुरू हो चुकी है तयारी राजे में इलेक्ट्रोनिक सिस्टम डिजाइन तथा इसकी मेनुफेक्चिरिंग को बढ़ावा देने के लिए तीन सहरों में ESDM इनोवेशन हब की अस्थापना की जाएगी इसके लिए राजची जमसेदपूत अथा धनबात का चैन किया गया है सुचना तक्निकी एवम E-Governance विभाग आगामी भी तिये वर्ष के बजट में इसका प्रस्ताव लाने की त्यारी कर रहा है IT Data Center and DPO Investment Promotion Policy 2023 में भी इसका प्रविधान किया गया है कैबिनेट के स्युक्रिति के बाद वर्ष 2023 से 28 के लिए अहनिती लागू हो गई है IT Data Center and DPO Investment Promotion Policy में रांची और धनबात में Electronic Manufacturing कलस्टर के निर्मान का भी प्रविधान किया गया बर्तमान में पूर्वी सिम्भूम के आदितेपूर में या कलस्टर है जार्खन समेत पूरे देश में चालकों की हरताल खत्म सरकार के अस्वासन के बाद Hit and Run कानून को लेकर ट्रॉक वो बस चालकों की हरताल खत्म हो गई है देश ब्यापी हरताल के तहत बिरोध कर रहे ट्रॉक चालक अब काम पर लोटने लगे है हलाकि जार्खन के दूर दराज के इलाकों में बुद्धवार को भी कारोबार संबंधी परिशानी बनी रही जार्खन चेंबर और रांची चेंबर ने इस बात की पुष्टी करते हुए कहा है कि एक दो दिनों में इस्थिती समाने हो जाएगी रांची चेंबर के अध्यक संजय माहुरी ने कहा है कि हरताल समाप्त होने को लेकर कुछ इलाकों में चालकों में अब भी भ्रहम किछीती है और इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट कॉंग्रेस को इस मामले को असपच संदेश देना चाहिए ट्राक और बस ड्राइबरों के हताल खत्म होने से आम लोगों ने रहात की साथ लिहाए सीसु पंजी कारे में लापरवाही बरतने वाले राजे के सिक्षकों पर गिरेगी गाज निदेश किरन कुमारी पासी ने सभी 24 जीलों में सीसु पंजी करन कारे की जाज के लिए टीम का गठन किया है हर जीले में 7 जनवरी तक भ्रहमन कर अनुसरवन दल के पताधिकारियों को सीसु पंजी करन कारे की समिक्षा का रिपोर्ट तयार करने का निदेश दिया गया है विशेस रूप से कम जोर जनजाती समोहों के छेत्रों को प्रत्मिक्ता देते हुए उन छेत्रों पर विशेस ध्यान देने का निदेश दिया गया है किरंध कुमारी पास्टी ने अनुसरवन दालों में सामिल पता अधीकारियों को निर्देश दिया है कि ऐसे सिक्छा पता अधीकारी या बिद्याले के अधीकारी जो सीसु पंजी करन्द कारे में लपावाई बरत रहे हैं उन्हें चीनित कर्वी भागी करवाई के लिए अनुसंसा करे बिपक्ष आदिवासियों को नहीं सिखाए लोकतंत्र सियम हमांत मुख्यमंत्री हमां सुरेन ने राइनितिक बीरोधियों पर महापूर्शों की जियानती के मोके पर उनकी कही बाते सोसल मीडिया पर पोस्ट करनी साना साथा है मरांगोम के जैपाल सिंग मुंडा की बातों कावलेक करते हुए सुरेन ने कहा है कि आप लोग आदिवासियों को लोकतंत्र नहीं सिखा सकते बलिक आपको समानता और सह अस्तित्व उनसे ही सिखना होगा उन्होंने कहा है कि सम्विधान सभा के सरस मरांगोंब के जैपाल सिंग मुन्डा हमेशा आदिवासी और सोशित समाज के हक अधिकार के लिए लड़ते रहे जैपाल सिंग मुन्डा परदेशिय छतविती योजना के अंतरगत जारकन सरकार ने राजिय के वन्चित वर्ग के 50 युवाओ को सरकारी खच पर विदेश में उस सिक्षा के लिए भेजने का काम किया है बाक चोरी करने वाला सुनिल साहो निकला प्यले फ़ाई का हाटकोर उग्रवादी एक केस रंगदारी मांगने और 20 फोटक अधिनियम से जुड़ा है जबकि दूसरा केस उग्रवादियों के नाम पर जान मारने की धाम की देकर लेवी मांगले का है आरोपी ने लोहर दग्गा में वाहनों में अगजने की घटना को अंजाम कुछ महपूर्व दिया था पुलिस को इस बात की भी असंका है कि आरोपी राजधानी में बाइक चोरी करने के लिए आता था बाइक की चोरी करवा पियलेपाई उग्रवादियों को प्लब्ध कराता था ठंड से बचाव को लेकर राज सरकार ने जारी किया एडवाजरी स्वाष्ट चिकित्सा सिक्षा एवं परिवार कल्यान विभाग जलवाई परिवारतन एवं मानाव स्वाष्ट कारकरम के तहत ठंड को बढ़ते देख राज सरकार की ओर से एडवाजरी जारी किया गया है साथ ही लोगों से अपील करते हुए ठंड से बचने को कहा है इसे लेकर कुछ आवस्षक निर्देश भी दिया है इसकी जनकारे जिला में हमारी विश्षक डाक्टर मनीस से खरने दिया है उन्होंने पता है आग ठंड की वज़से हाइपो थर्मिया हालका 90-95 डिगरी एफ मध्यम 82-89 एफ गंभीर 82 डिगरी इसका लक्षन चक्कर कपाहत सरदर्द पेट में एठान गहरे रंग का पेसाफ होना तता हिर्दय घात वह स्वास समधी समस्या हो सकती है जरूरत नहों तो थन में बाहर निकलने से बचे वही गरम कपड़े का उपयोग करे CM के प्रेश सलहकार समेत बारा ठीकानों पर छापा परवतन निदे साला एडी के टीम ने अवैद खनन के आरोप में मुखे मंत्री के प्रेश सलहकार CM के करीबी बिनोज सिंग साहबगन के उपायोग्त DSP राइनितग्योवा IAS अपसरो का पैसा निवेस करने वालो एडी के गवाहों को होस्टाइल करने के अलावा जेल में सराब कबाब की बेवास्था करने वालो नो लोगों के बारा ठीकानों पर छापा मारा है ED ने छापे मारी के दाएरे में रांची के चार साहब गंज के पांच देवगर के एक राज्थान के दो और कुलकता के एक ठीकाने को सामिल किया है अवय दिखननन गोटाले में ED दवारा इससे पहले पांच चरनों में 37 ठीकानों पर छापे मारी की जा चुकी है स्रियम हमन्त नहीं देंगे इस्थीपा हर लड़ाई लड़ने को तयार मुखी मंत्री हमन्तरी जार्खन की रायनिती में तैर रहे सवालों का जबाब अपने गड़बंधन की बिधायकों को दे दिया है मुखी मंत्री शीरी ज०य ने साता पक्षे पिधायकों से कहा है मैं इस्थीपा नहीं दे रहा हूँ राज में एक कोई नेतित परिवर्टन नहीं होगा हेमन श०य है और हेमन ठी रहेंगे बिधायकों ने इसका समर्थन किया है इस्थिती गंभीर हो जाने के बाद सरकारी अस्पतालों में सीधे रेफर नहीं कर पाएंगे नीजी अस्पताल अब नीजी अस्पताल मरीजों की स्थिती गंभीर होने पर सीधे सरकारी अस्पतालों को रेफर नहीं कर पाएंगे नयम आपदंड के अनुसार अस्पताल को यह देखना होगा कि मरीज की सांस की नली ठीक से काम कर रहा है या नहीं अक्सिजन, सेचुरेशन, बीपी सुगर, पल्स रेट, हार्ट रेट ठीक हा या नहीं अगर यह चीजे या मानक के अनुरूप नहीं है तो नेजी अस्पताल, मरीज को सरकारी अस्पताल मेरे पर नहीं कर सकते हैं रांची पहुँची भारतिये महिला होकी टीम जार्खन की रजधानी रांची में होने वाले होकी ओलमपिक क्वालीफायर 2024 के लिए भारतिये महिला होकी टीम होकी ओलमपिक क्वालीफायर 2024 के बुद्धवार सामरांची पहुँची बीर्समुंडा हवाई अड़ा पहुचने पर महिला खिलाडियों का परामपरिक निरित्य और धोलना गारे बजा कर स्वागत किया गया इस दोरान होकी इंडिया के महासची उस्वा होकी जारकन के अद्यक सिरिभोलाना सिंग ने खिलाडियों को साल उड़ा कर स्वागत किया है बतादे रांची के धरती पर कदम रखने के साथ ही भारतिये महिला होकी टीम की कप्तान सवीता पुनिया ने कहा हम पूरी तयारी के बाद आये हैं और हमारा प्रसिक्षन सत्र बहुत अचा रहा है इसलिए हम टूर्नामेंट के लिए पूरी तरह से तयार हैं आदिवासी समाज को जागरित होना होगा अरजुन मुंडा मरायंग गोम के जैपाल सिंग मुंडा देश को पाला स्वन पदक दिलाने वाले होकी खिलाडी थे वे सविधान सभा के सर्स्त थे सांसेध भी बने सवीधान सभा में आधिवासियों के हग की बात की उक्त बाते केंद्रीय मंत्री साख खुटी की सांसेध अरजुन मुंदा ने बुद्ध वार को जैपाल सिंग मुंदा के पैतरिक गाउं में आयोजीत कारक्रुम को समबोतित करते वे कही उन्होंने कहा कि आदिवासी समाज को जागरित होने किया सकता है आज इक्के दुख के लोग आगे बढ़ रहे हैं संख्या इतनी कम है कि समाजिक दिरिष्टी से मजबूत होने के बाद भी विकास की दिरिष्टी से पीछे है उन्होंने कहा कि प्रधान मत्री नयादमदी ने 15 नौमर को आदिवासियों से आगे बढ़ने का वहन किया है आदिवासि समाज का पिछडापन देश का भी पिछडापन है जारखन में बारिस को लेकर एलो अलर्ट जारखन में बारिस के साथ साथ बजरपात की चेताणी मौसम भी भाग की ओर से जारी किया गया है बुद्धवार तिन जरुआरी को भारत मौसम भी ज्यान भी भाग के रांची स्थित मौसम केंद्रे ने कहा है कि जारखन के कुछ भागों में गरज के साथ बारिश होगी इस दोरान बजरपात होने की भी असंका है मौसम भी भाग ने इसके लिए दो दीन का एलो अलट भी जारी कर दिया है मौसम किंद्र रांची के परमुक अभिसेक अनन ने बताया है कि उत्तर पच्मी जारखन, पलामुक अधवा, चत्रा, कोडर्मा, लातेहार और लोहदगा जिले में कुछ जगों पर चार जनवरी को हलके दर्ज की बारिश होने की संभावना है वहीं बारिश के साथ साथ बजरपात भी हो सकता है वहीं पांच जनवरी को पर देश के उत्तर पच्मी ततामद भागों में कुछ जगों पर में गरजे के साथ बजरपात की भी संभावना है मुख्य मंत्री आवास पर बैठक में अंबा पर साथ बोली All is well जार्खन के मुख्य मंत्री हमान सुरेन को परवतन इद साला की ओर से भेजे के साथ बेश समन के बाद से सूबे का रायनितित तापान बढ़ गया कांके रोड इचित मुख्य मंत्री आवास में सतारोट गड़ बंधन की बिधायकों के बैठक बुलाई गई बतादे बैठक से पहले मुख्य मंत्री आवास के बाहर सुरक्षा करी कर दी गई भारी संक्या में पुलिस बलो को तेनात कर दिया गया एक एक कर जार्खन मुक्ती मोर्चा कॉंग्रेस और आश्रे जनता दल के बिधायक CM हाउस पहुँच रहे बतादे हजारी बाग जीले के बाका गांप इधान सबासीट से कॉंग्रेस की बिधायक अंबा परसाथ जब CM हाउस पहुची तो पत्रकारों से उन्होंने कहा All Isual बताया जा रहा है कि अगर इडी ने मुख्य मंत्री हमा सुरेन के खिलाब कोई कटोर करवाई की तो उससे निपटने की रणनीती तयार करने के लिए या बैठक बुलाई गई है जारखन में मद्दताओं की संख्या बढ़ कर हुई 2.54 करोर जारखन में मद्दताओं की संख्या में ब्रीधी हुई है गत वर्स 5 जन्वारी को परकासित हुई मद्दाता सुच्ची के मुकाबले इस वर्स पहली जन्वारी तक भोटरों की संख्या में करीब 9 लाग की ब्रीधी दर्श की गई है चुनाव आयोग के आकड़े के मुताबिक 1 जन्वारी दो हजार चोवी तक राजवे मद्दताओं की कुल संख्या 2.53,92,3 तक पहुँच गई है जबकि गत वर्स मद्दाता पूर्णिक्षन के बाद मद्दताओं की कुल संख्या 2.45,39,904 थी चुनाव आयोग ने मद्दता सुची के अम्तिम परकाशन की तीथी को 5 जन्वारी से बिस्तार देकर 22 जन्वारी कर दिया है सुची के अम्तिम परकाशन तक मद्दताओं की संख्या में और इजाफा होगा जमसेदपूर में फाराया जाएगा 66 फीट का तिरंगा जमसेदपूर अंचल सह प्रखंड कर्याले में गंतंद्र दिवस पर 66 फीट का तिरंगा लहराएगा राजिकाया पहला पंचाय सह अंचल कर्याले होगा जहां 66 फीट का तिरंगा फाराया जाएगा इसके गवाब बनेंगे पंचपन, मुखिया और पंचाय समिती सह से मध्य हलूद बनी के 500 सह संचार अध्यक्स रहना पूरती के अनुसंसा पर 15 अभीत आयो के पंच से जारकन की खरीद की जा रही है जमसेदपूर वीडियो सचिदानन महतो ने बताया है कि 66 फीट का तिरंगा फाराने वाला जमसेदपूर का पहला परखंड होगा पंचस रहना पूरती ने बताया है कि यह घौरों की बात है वर्ष 2022 तेस में पंचस निधी ने राष्ट्रिय धोज खरीद की पहल की गई थी जो अब धरातल पर उतरने वाली है होमगाड बहाली में धांधली का आरोप होमगाड की बहाली में धांधली का आरोप लगा सैक्डव अभियार्थी ने मंगलवार को DC और SP कर्याले के सामने परशन किया अभियार्थी होमगाड की मेधा सुची ततकाल रद करने की मांग कर रहे थे अभ्यार्थियों ने पहले ASP कर्याले के सामने प्रशन किया वहाँ आवेदन देने के बाद वे DC कर्याले पहुचे तब ही DDC किर्ती सिरी की गारी निकल रही थी अभ्यार्थियों ने उनकी गारी रोक कर अपनी मांगे से अउगत कराया इसके बाद अभयार्थी DC करा लएके सामने डटे गए वहीं आंदोलन के दोरान बिधी बेवास्ता में तैनाथ पुलिस बल से अभयार्थियों की नोग जोकपी हो गए सुचनापर सीटी DSP कुलदीब कुमार, ट्रैफिक DSP, पुजन मिंज, सेक्टर 12 इस्पेक्टर दुलड चोए, बीए सीटी इस्पेक्टर संजय कुमार वहां आए और सान्ती बेवस्ता कराई धान खरीद में फरजीवारा पर अंकूस अंगुठा लगा कर बेच सकेंगे धान सुबह में धान खरीद में फरजीवारा नहीं हो इसे लिकर राज सरकार ने किसानों से धान कराए के सिस्टम में बदलाव किया है इस सल धान खरिद में निबंधित किसान इपोस मसीन में अपना उठा लगाने के बाद ही धान बेश सकेंगे इसके लिए सब ही धान करए करने वाले लेप्स पैक्स में इपोस मसीन उपलब्द रहेगा अधार यूक्त सिस्टम से धान करए को जोड़ा गया है हलाकि अब तक पुर्वी सिमूम समेथ राज में धान खरिद का सिस्टम मैनुवल था इसमें फर्जीवारा की असंका थी लेकिन अधार यूक्त सिस्टम से धान खरिद होने पर ऐसी असंकाओं पर अस्थाई रूप से बिराम लगेगी कांग्रेश में जल्द होगा सिटो का बटवारा जार्खन कांग्रेश के परभारी गुलाम अहमद मीर अपने जार्खन दवरे के दूसरे दिन बिधायक दल की बैठा को समधित कर रहे थे इस दवरान परदेश कांग्रेश अध्यक्स और हेमंत सरकार में कांग्रेश कोटे के चारों मंत्री ही महजूद थे बैठा के दोरान परभारी गुलाम अहमद मीर ने कहा है कि सरकार ने ओवी से अरक्षन को बढ़ा कर सता इस परज़त करने का प्रस्ताव बिधान सवा से पारित किया लेकिन इस पर अनुपालन नहीं हो रहा लंबे समय से सरना धर्मकोट की मायं को बिधान सवा से पारित कर केंद्र सकार की अनुपालन के लिए भेजा गया है सीबीएसी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की रिपोर्ट कार्ड पर अब अविभावक देंगे फीडबाएक सीबीएसी स्कूल में नई सिक्षा निती के अनुशार अब बच्चों के रिपोर्ट कार्ड पर अभिभावक को कार फीडबाएक लिया जाएगा CBSE के दोआरा जारी पत्र के अनुसार, बच्चों के सरॉंगिं विकास के लिए सिख्चक और अभिभावक दोनों अपने अपनी जिमेदारी को मिल कर निभाएंगे इस निती के लागू होने के बाद अभिभावक बच्चों की जिमेदारी में प्रस्तिक्षित किया गया है धन्यवाद